ख्यात कपिलमुनी टेंपल पर कपिलमुनी मंदिर जो बिल्कुल गंगा साकर के सामने है यह है कपिलमुनी सरोवर जी हाँ कपिलमुनी जी जो बहुत ही विद्वान मुनी और रिश्यो मसे एक हुए हैं जी हां यह देखिए और यह है भव्वय कपिल मुनि टेम्पिल अद्भुत जस्वाव मैं यह देखिए बहुत बड़े परीसर के अंदर है मंदे और बिलकुल गंगा सागर के सामने हैं और मेरा कॉटिज भी बिलकुल नियर बाए है यह देखिए कपिल मुनी मंदिर बहुत ही भव्वय है मंदिर देख सकते हैं यह देखिए जै कपिल मुनी जी की बहुत ही बड़े एरिया में है मंदिर यह देखिए और साम नहीं बिलकुल इसके है बोरा गंगा सागर देख सकते जहां से मैं आ रहा हूं साम नहीं गंगा सागर है अब जस्वाओ मैं और इधर से जाओ तो लेटेंट साइर उधर से आओ तो राइट एंट साइट मेरा कार्टेज गंगा कॉटेज और यह देखिए बीडिफुल मैं है यह देखिए जॉट जुट यह आपके शॉप से हैं जहां से आप शोब निस खरीज सकते हैं यह देख वाउ यह देख सकते हैं कितना भव्व्व है क्या बात यह देखिए अहाँ हर हर गंगे जैब हो लेनाथ हर हर गंगे जैब हो लेनाथ लोकेड़ वाउ यह देखिए कितना भव्व्वे रूप है जिहां वाके में भारत अतुल्ले हैं जहां पिछले 35 वर्षों से भारत ध्रमन कर रहा हूं वैस्तों मैं हर्टी एटी थर्टी नाइन येर से लास्ट ट्रेवलिंग कर रहा हूं लेकिन 35 वर्षों भारत ध्रमनों दो बार मैं कंचन जंगा से कंचन कुमारी कंप्लीट कर चुका भार ली अभी मेरी इतनी सारी चीज़े रह रही है तो आप समझ सकते हैं कितना विशाल है भारत कितना अध्भूत है जास्ट वाव मैं यह देखिए शौप से जहां से वर्षिव आइटम खरीच सकते हैं जास्ट वाव डिए साखना भी दोस्तों अ बंद को हम चलते हैं अपने कॉट्टिज में लगाते हैं गंगा जी में घंगा साखर मूं रुपके घर यह रहें सूंग कि थे संवाब ऐस सुरे अधे कि समया अध्युड अग जस्माज टेक खर बाबाइश टेशे एं टैक्स टेकर बाबाइ झाल झाल झाल